हेलो एवरीवन, मैं परम स्वागत करता हूं आप सबका अपने प्लेटफॉर्म BRIGHT HORIZONS पर। तो कैसे हैं आप सब? आशा करता हूं कि बढ़िया होंगे। जैसा कि आप सभी को पता है, हम लोग आप लोगों के लिए एक ऑफिशियल अपडेट लेकर आते हैं किसी भी गवर्नमेंट जॉब के रिलेटेड, चाहे वो कट ऑफ के रिलेटेड हो, चाहे वो रिजल्ट के रिलेटेड हो, चाहे वो एडमिट कार्ड के रिलेटेड हो, चाहे वो किसी गवर्नमेंट जॉब की नोटिफिकेशन के रिलेटेड हो। तो आज हम अब एक अपडेट लेकर आए हैं। काफ़ी सारे बच्चे इस चीज़ का वेट कर रहे हैं, SSC GD 2023 के फिजिकल का वेट कर रहे हैं। जी हाँ, फिजिकल का नोटिस आया है, हाल ही में जारी हुआ है, कुछ देर पहले नोटिस जारी हुआ है फिजिकल का। आइए देखते हैं साइट पे नोटिस वो। सेकंड, यहाँ से ये रहा वो नोटिस। थोड़ा क्लियर नहीं है, माफ़ी चाहता हूँ, हमें अनऑफिशियल अपडेट से मिला है, बट थोड़ी थोड़ी ही देर में, कुछ ही देर में, आज या शाम तक ये ऑफिशियल साइट पर अपडेट हो जाएगा। Directorate general CRPF east block 7 level 4, ये एड्रेस लिखा हुआ है, ठीक है। यहाँ पे मेन चीज़ पे चलते हैं। Recruitment constable GD 2022 CAPF SSF NCB Assam rifle recording PST और पीईटी के रिगार्डिंग यह नोटिस है। Ssc ने डिक्लेयर किया है रिजल्ट सीबीटी कंप्यूटर बेस्ड का 8 अप्रैल 2023 को, और शॉर्टलिस्ट किए थे तीन लाख सेवेंटी थाउजेंड अप्रॉक्स 71,000 बच्चे। और इनका जो फिजिकल है पीएसटी पीईटी है वो 24 को होगा। कब होगा? 24 को होगा, ट्वेंटी ट्वेंटी फोर को होगा, जो कि पहले 15 को होने वाला था। तो आप लोग अपने फिजिकल की तैयारी को वैसे ही कंटिन्यू रखिएगा, तो ज़्यादा एडमिट कार्ड की चिंता ना करो, कुछ ही देर में एडमिट कार्ड आ जाएगा, ठीक है। हफ्ता मिनिमम हफ्ते पहले तो एडमिट कार्ड आ जाएगा। तो इसी के साथ ही thank you, wish you all the very best.